नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से SAKSHAM ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। और आज आपके बीच एक बार फिर से उत्तराखंड की इस विशेष सीरीज में। तो चलिए सीधा शुरू करते हैं। आज आपके पास पहला प्रश्न होगा, आपको बताना है सही सुमेलित है। ठीक है, तो सही सुमेलित कौन सा है? पहला ऑप्शन है पहले गोरखा सूबा अमर सिंह थापा, नरसाई का मंगल अजब सिंह अजब सिंह खवास, पहला गोरखाकालीन भूमि बंदोबस्त ऋतुध्वज थापा, अंतिम गोरखा सूबा बमसा चौतरिया। ठीक है, तो इसमें बताना है कि सही कौन सा है। तो ठीक है, अच्छा चलिए सॉल्व करते हैं। पहला गोरखा सूबा अमर सिंह थापा। ठीक है, अमर सिंह थापा भी आ, इनको जो प्रशासक नियुक्त किया जाता है अमर सिंह थापा थापा को, इन्हें गढ़वाल में प्रशासक नियुक्त किया जाता है। गोरखा सूबा जो पहले थे वो थे जोगामल, जोगामल जोगामल शाह थे। ठीक है, पहले गोरखा सूबा थे, सत्रह सौ इक्यानवे में नियुक्त हुए। जब यहाँ पे कुमाऊं में गोरखों ने अपना अधिकार कर लिया था कुमाऊं क्षेत्र में, तो उन्होंने प्रशासक के रूप में जो पहले गोरखा सूबा थे वो जोगामल थे। ठीक है, नरसाई का मंगल अजब सिंह खवास, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा काजी नरसाई। इस समय सूबा काजी नरसाई था और इसके समय नरसाई का मंगल की घटना हुई। इसमें क्या होता है कि नागरकोटी के कुछ ब्राह्मण होते हैं, उन ब्राह्मणों की ये हत्या करवा देता है। ठीक है, इसके बाद पहला गोरखाकालीन भूमि बंदोबस्त, तो ऋतुध्वज थापा ने इसका पहला गोरखाकालीन भूमि बंदोबस्त जो हुआ था वो पहला गोरखा सूबा जो थे जोगामल, जोगामल के समय पहला गोरखाकालीन भूमि बंदोबस्त हुआ था। ऋतुध्वज थापा की अगर बात करें तो इन्हें किसी कारणवश दोषी पाए जाने पर डोटी में इन्हें फांसी की सजा दी गई थी। ठीक है, और जोगामल शाह इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बालों पर बालों पर टैक्स लगाया था। ठीक है, बालों पर भी इन्होंने टैक्स लगाया था। इस अंतिम जो ऑप्शन है इसमें डी, उसमें है कि अंतिम गोरखा सूबा, अंतिम गोरखा सूबा बमसा चौतरिया, तो ये सही हो जाएगा। और इस प्रश्न का जो सही आंसर भी हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। अंतिम गोरखा सूबा बमसा चौतरिया था और बमसा चौतरिया सबसे अधिक समय तक गोरखा सूबा भी रहा था। ठीक है, सत्रह सौ नब्बे के बाद यहाँ पे अंग्रेजों ने ये सूबा यहाँ पे नियुक्त किए थे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। ठीक है, ये ये भी गोरखों से संबंधित है। अभी दो तीन प्रश्न गोरखों से संबंधित होंगे, सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो इसमें बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है। जागचा कार्यरत गोरखा सैनिक, जागचा आपने देखा होगा, जागचा और ढाकरिया। ठीक है, जागचा या इसे हम जागरिया भी कहेंगे, जागरिया और ढाकरिया गोरखा सैनिक थे। ठीक है, तो इसमें जागचा कार्यरत गोरखा सैनिक, ढाकचा कार्यमुक्त गोरखा सैनिक, कामी गोरखाकालीन शिल्पकर्मी, ठीक है, और तलवार गोरखों का प्रमुख हथियार। तो इसमें बताना है हमें सुमेलित नहीं है, तो नहीं कौन सा हो जाएगा इसमें? देखो हमारे पास कार्यरत गोरखा सैनिक जागचा, इसे हम कहते हैं जागरिया। ठीक है, जागरिया भी कहते हैं। ढाकचा कार्यमुक्त गोरखा सैनिक, इन्हें ढाकरिया ढाकरिया भी कहा जाता है। मतलब कुछ जो ये कार्यमुक्त, ठीक है, कार्यमुक्त सेना होती है, कार्यमुक्त सैनिक होते हैं, इन्हें ढाकचा कहते हैं। और फिर इन्हें आपातकालीन के टाइम पे या कोई आपातकालीन सेवा के तौर पे इन्हें फिर से सेना में रखा जाता है। कामी, गोरखाकालीन शिल्पकर्मियों को कामी कहते हैं, ये भी सही है, ठीक है। तो इस प्रश्न में जो सुमेलित नहीं है वो ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि तलवार गोरखों का प्रमुख हथियार नहीं था, गोरखों का प्रमुख हथियार था खुकरी। खुकरी गोरखों का प्रमुख हथियार था और इसे बनाने का जो प्रमुख केंद्र था वो था गढ़ीनगर। गढ़ीनगर कहाँ पड़ता आपका? डोटी में, ठीक है, डोटी में था ये गढ़ीनगर, ठीक है। या ये इनका गोरखों का जो हथियार था, मुख्य हथियार, वो खुकरी था। गोरखाकालीन शिल्पकर्मी, शिल्पकर्मियों को ये कामी कहते थे, सुनार को ये सुनवार कहते थे, ठीक है, ब्राह्मण दासों को ये कठुआ कहते थे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, ठीक है, अगला प्रश्न आपके पास है, सही सुमेलित है बताना आपको, ठीक है, इनमें से, ठीक है, इनमें से आपको बताना है सही सुमेलित है। पहला प्रश्न आपके पास है पुंगाड़ी, उत्सवों पर लिया जाने वाला कर, ठीक है, तिमारी फौजदार तथा सूबेदार को दिए कर, ठीक है, रहता कर, छिपाई गई संपत्ति पर लगने वाला कर, और दोनिया कर लगान के बारे में पता पता करने पर लगाए जाने वाला कर, ठीक है। तो इस प्रश्न में इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, तिमारी कर इसमें हो जाएगा, फौजदार तथा सूबेदार को दिए कर, ठीक है। तो और इसमें बताना है पुंगाड़ी कर के बारे में अगर हम देखेंगे तो पुंगाड़ी एक भूमि कर था, भूमि कर था, और हम देखते हैं कि इस समय सैनिकों का सैनिकों का वेतन सैनिकों का वेतन इसी इसी से दिया जाता है। उत्सवों पर लिया जाने वाला जो कर होता था वो सौन्या सौन्या फागुन होता था, ठीक है। इसके अलावा फौजदार, ठीक है, इसकी इस प्रश्न का जो ऑप्शन सही है वो ऑप्शन बी है। इसके बाद रहता कर की बात करें, छिपाई गई संपत्ति पर लगने वाला कर, तो छिपाई गई संपत्ति पर जो लगता है वो लगता है बहता कर। अगर रहता कर की बात करें तो रहता कर लगता है गांव छोड़कर जाने वाले पर, जाने वालों, ठीक है। दोनिया कर की बात करें तो दोनिया कर लगता है भावर में पशु चारकों पर, पशु चारकों पर, ठीक है। और लगान के बारे में पता करने पर जो कर लगता था गोरखा काल में, ये लगता था आपका जन्या शून्य, जन्या शून्य नामक कर इस पे लगता था, ठीक है। तो ये कुछ कर थे गोरखा काल से संबंधित। इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास, वैली ऑफ दून किसकी पुस्तक है, ठीक है। वैली ऑफ दून की बात करें तो वैली ऑफ दून, इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, J R Gill, valley of Doon इसकी इनकी पुस्तक है। कैप्टन हेयर्सी की हम बात करें, ठीक है, सबसे पहले सुदर्शन शाह के बारे में देखते हैं। सुदर्शन शाह टिहरी रियासत, टिहरी रियासत के प्रथम राजा थे, प्रथम राजा थे, ठीक है। इनका एक ग्रंथ मिलता है सभासार, सभासार जो सात खंडों में और ब्रज भाषा में रचित है सभासार, ठीक है। कैप्टन हियर्सी, कैप्टन हियर्सी इनकी मुलाकात सुदर्शन शाह से तब हुई थी जब सुदर्शन शाह अपने बरेली प्रवास के दौरान थे, ठीक है, बरेली प्रवास के दौरान थे अठारह सौ नौ से ग्यारह तक, तो वहाँ पे इनकी मुलाकात कैप्टन हियर्सी से होती है। ए आर गिल की बात करें तो इनकी बुक वैली ऑफ दून है। और अगर एस जी वाल्टन की बात करें तो एस डी वाल्टन की एक बुक मिलती है हमें, अल्मोड़ा गजेटियर, अल्मोड़ा गजेटियर। इसके बाद इनकी एक मिलती है गढ़वाल, गढ़वाल दून, गढ़वाल गजेटियर, ठीक है। ये दो बुक हमें एस जी वाल्टन की मिलती है, ठीक है। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है, निम्नलिखित में से किस वर्तमान जिले का भाग टिहरी रियासत में शामिल नहीं था, ठीक है। तो टिहरी रियासत जो हमारे पास आती है, देखने को मिलती है, उसमें उत्तरकाशी था, नंद रुद्रप्रयाग था, टिहरी था, ठीक है। तो इसमें चमोली शामिल नहीं होगा क्योंकि हम देखते हैं दो नदी अलकनंदा और पश्चिमी अलकनंदा और मंदाकिनी जो दो नदियां थी, इन नदियों का जो पश्चिमी भाग था उसे टिहरी रियासत में शामिल किया गया था। होता क्या है कि जब अंग्रेज अठारह सौ चौदह में यहाँ से गोरखों को बाहर भगा देते हैं और उसके बाद फिर उसके बाद फिर सुदर्शन शाह के सामने एक युद्ध व्यय रखते हैं और युद्ध व्यय में ये कहते हैं कि हमारा पाँच लाख रुपए का खर्चा हुआ है युद्ध में, आप वो दे दीजिए और उसके बाद हम आपको गढ़वाल क्षेत्र सौंप देंगे। सुदर्शन शाह पाँच लाख रुपए देने में असमर्थ रहते हैं, जिस कारण ये गढ़वाल का विभाजन कर देते हैं और गढ़वाल का जो पश्चिमी भाग है उसको उसको ये टिहरी रियासत के रूप में सुदर्शन शाह को दे देते हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास, सही सुमेलित है, ठीक है, सही सुमेलित है बताना है इसमें। तो सुदर्शन शाह को अस्थायी सनद अठारह सौ इक्कीस, तो सुदर्शन शाह को जो अस्थायी सनद मिलती है वो मार्च अठारह सौ बीस में मिलती है, मार्च अठारह सौ बीस में मिलती है। तो इस प्रकार पहला ऑप्शन आपका सही नहीं होगा। रवाई परगना टिहरी रियासत में शामिल, ठीक है, तो अठारह सौ पच्चीस में नहीं बल्कि अठारह सौ चौबीस में होगा, ठीक है। हम देखते हैं जब अंग्रेज सुदर्शन शाह को टिहरी रियासत सौंपते हैं तो रवाई और दून क्षेत्रों अपने पास रखते हैं, ठीक है। तो अठारह सौ चौबीस में रवाई को टिहरी रियासत में शामिल किया जाता है, ठीक है। तो मूरक्राफ्ट टिहरी आया, तो मूरक्राफ्ट टिहरी अठारह सौ तीस में नहीं बल्कि ये फरवरी अठारह सौ बीस में आया। इसने मूरक्राफ्ट ने इसको राजा को कार्यशील राजा बताया, ठीक है, सुदर्शन शाह को। टिहरी रियासत का जो पहला जन आंदोलन था वो अठारह सौ पैंतीस में, अठारह सौ पैंतीस में क्या होता है कि सकलाना के मुआफीदारों के खिलाफ टिहरी में पहला जन आंदोलन हमें देखने को मिलता है। उसके बाद सकलाना में एक और आंदोलन उन्नीस सौ सैंतालीस में होता है स्वतंत्रता संग्राम के दौरान, ठीक है। तो अठारह सौ पैंतीस वाला जो पहला था इसमें क्या होता है, इस क्षेत्र के जो मुआफीदार होते हैं, जो सयाना कमीण और जो स्थानीय लोग होते हैं, वो उनके खिलाफ यहाँ पे आंदोलन कर देते हैं, ठीक है। और उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता के टाइम पे जब हम देखते हैं कि यहाँ पे दूसरा आंदोलन होता है उस समय यहाँ पे आज़ाद पंचायत की भी, सकलाना वाले क्षेत्र में आज़ाद पंचायत की भी स्थापना होती है सैंतालीस में। और आज़ाद पंचायत की स्थापना कर जो सकलाना का जो प्रशासन होता है वो आज़ाद पंचायत को सौंपा जाता है। ठीक है, चलिए इस अगला प्रश्न आपके पास। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सरोवर का पौराणिक नाम सनत कुमार सरोवर मिलता है? ठीक है, तो इसमें आपको बताना है पौराणिक नाम सनत कुमार सरोवर किसका मिलता है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ऑप्शन सी। ठीक है, नौकुचिया ताल का जो पौराणिक नाम है सनत कुमार सरोवर हो जाएगा। नौकुचिया ताल कुमाऊं क्षेत्र की सबसे गहरी झील है। नौ कोने नौ कोने होने के कारण इसका नाम नौकुचिया ताल पड़ा। ठीक है, नौकुचिया ताल पड़ा। इसे सनत पौराणिक नाम इसका सनत कुमार सरोवर मिलता है। इसके अलावा नैनीताल की बात करें तो ये इसकी जो खोज नैनीताल की हम देखते हैं अठारह सौ बयालीस में हो गई थी। ठीक है, नैनीताल खोज इससे पहले हमने यहाँ पे देखा था, इसके किनारे एक नैना देवी मंदिर है, नैना देवी मंदिर है, और जहाँ पे हमें पाँचवीं शताब्दी की पाँचवीं शताब्दी की जैन मूर्ति मिली। ठीक है, सात पहाड़ियों से ये घिरी हुई है, सात पहाड़ियों से घिरी हुई है और इसके मध्य एक पहाड़ी है जो इसको दो भागों में बांटती है। ठीक है, सात पहाड़ियों में जो सबसे ऊंची पहाड़ी है वो है चाइना चाइना पीक या नैना पीक। ठीक है, भीमताल की बात करें तो भीमताल को पुराणों में भीमहृद के नाम से जाना जाता है। भीमताल को पुराणों में भीमहृद के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा भीमताल कुमाऊं क्षेत्र की सबसे बड़ी झील है, कुमाऊं क्षेत्र की सबसे बड़ी झील है। ठीक है, इसका जो आकार है त्रिभुजाकार है। अठारह सौ बयासी में यहाँ पे ब्रिटिशों के द्वारा विक्टोरिया बांध का निर्माण करवाया गया था, विक्टोरिया बांध का निर्माण करवाया गया था। भीमेश्वर महादेव का मंदिर भी यहीं पे है, कारकोटक नाग देवता का मंदिर भी यहीं पे है। इसके अलावा यहाँ पे फ्रेडरिक सिमेटा द्वारा तितलियों का संग्रहालय तथा लोक संस्कृति संग्रहालय यशोधर मठपाल के द्वारा यहीं पर स्थापित किया गया था। इसके अलावा एक हमें और मिलता है कुमाऊं में जिसका नाम है चित्रहृद, पुराणों में चित्रहृद। तो चित्रहृद हृद कहा जाता है गरुड़ ताल को, और गरुड़ ताल सात तालों, जो सात ताल समूह है, सात तालों में एक ताल है गरुड़ ताल। ठीक है, हेमकुंड की अगर बात करें, हेमकुंड चमोली में पड़ता है। यहाँ उन्नीस सौ तीस में इसकी खोज सोहन सिंह के द्वारा की गई थी, सोहन सिंह मोहन सिंह के द्वारा इनके द्वारा इनकी खोज की गई थी। उन्नीस सौ छत्तीस में यहाँ पे गुरुद्वारे का निर्माण हुआ, गुरुद्वारे का निर्माण हुआ था और इस गुरुद्वारा यह विश्व का सबसे ऊंचाई पर स्थित गुरुद्वारा है। इसके अलावा हेमकुंड में हम देखते हैं कि यहाँ पे लक्ष्मण जी ने भी तपस्या की थी और लक्ष्मण जी ने तपस्या की थी। इस यहाँ से एक जो नदी निकलती है उसे लक्ष्मण गंगा नदी के नाम से या हेमगंगा नदी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो हेमकुंड सिख और हिंदू दोनों के लिए पौराणिक स्थल है। ठीक है, इसका जो वर्णन हमें मिलता है, वर्णन अगर हम देखें तो जो गुरु गोविंद सिंह हैं, गुरु गोविंद सिंह हैं, इनकी जो आत्मकथा है विचित्र नाटक, उस विचित्र नाटक में हेमकुंड का उल्लेख मिलता है। ठीक है, तो चलिए इसके बाद अगला प्रश्न आपके पास है, हुड़ेती ताम्रपत्र का संबंध किस चंद शासक से है? ठीक है, तो हुड़ेती ताम्रपत्र आपको बताना है कि किस चंद शासक से है। तो हुड़ेती ताम्रपत्र का संबंध हो जाएगा आपका भारती चंद से। ठीक है, भारती चंद से हुड़ेती ताम्रपत्र का संबंध हो जाएगा। भारती चंद चंद वंश का चंद वंश का प्रथम स्वतंत्र शासक था, स्वतंत्र शासक था। इसके समय हमने देखा इसने बारह वर्षीय युद्ध लड़ा था डोटी शासकों शासकों के साथ, और इससे पहले जो सभी शासक थे वो डोटी डोटी को टैक्स देते थे, डोटी शासकों को टैक्स देते थे, लेकिन भारती चंद ने डोटी शासकों को हराकर ये जो परंपरा थी ये तोड़ी थी और ये कुमाऊं क्षेत्र का पहला स्वतंत्र शासक बना था। ठीक है, इसके समय हमें नायक जाति की उत्पत्ति भी हमें भारती चंद के समय देखने को मिलती है। उद्योग चंद की बात करें तो इसके हमें तीन सेनापति देखने को मिलते हैं, मैसी साहू, मैसी साहू, हियू देउबा और शिरोमणि जोशी। ठीक है, इसके बाद गरुड़ ज्ञानचंद की बात करें तो इसका हमें गोबासा ताम्रपत्र यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा गरुड़ चंद का वीर सेनापति नीलू कठायत था, नीलू कठायत था। बाज बहादुर चंद की बात करें तो शाहजहां ने इसे शाहजहां के द्वारा इसे बहादुर की उपाधि दी गई थी। इसने नंदा देवी की मूर्ति लाकर अल्मोड़ा के मल्ला महल में इसने स्थान स्थापित करवाई थी, जिसे बाद में ट्रेल महोदय के द्वारा इसकी वर्तमान जगह पर स्थापित करवाया गया था। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, केनेथ एंथोनी पार्कर का संबंध था। ठीक है, तो केनेथ केनेथ एंथोनी पार्कर का संबंध था। इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। ठीक है, तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही आंसर है। जीबी पंत कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय यह पंतनगर में आपका है। इसकी अगर स्थापना की बात करें तो सत्रह नवंबर उन्नीस सौ साठ में इसकी स्थापना होती है। ठीक है, ये इन, इनका संबंध यहाँ से, और पहले इसके कुलपति थे। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान, ठीक है, अनुसंधान ये कहाँ है? तो ये है आपका अल्मोड़ा में। ठीक है, अल्मोड़ा में उन्नीस सौ चौबीस में कलकत्ता में बोसी सेन के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और उन्नीस सौ छत्तीस में से अल्मोड़ा स्थानांतरित किया गया था। ठीक है, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान की बात करें हम तो ये है आपका अठारह सौ तिरानबे में इसकी स्थापना होती है। इसकी स्थापना करते हैं अल्फ्रेड लिंगार्ड, और अल्फ्रेड लिंगार्ड के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है मुक्तेश्वर में, मुक्ते मुक्तेश्वर में। ठीक है, इसके अलावा लोक संस्कृति संग्रहालय जो है, लोक संस्कृति संग्रहालय हमने भीमताल में देखा था उन्नीस सौ तिरासी में यशोधरा मठपाल के द्वारा लोक संस्कृति संग्रहालय की स्थापना की गई थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, कत्यूरी काल में तहसील स्तर की प्रशासनिक इकाई को क्या कहा जाता था? इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आपका कत्यूरी काल में तहसील स्तर की जो प्रशासनिक इकाई का प्रशासनिक इकाई को कारमांत कहा जाता था। ठीक है, इसके अलावा हमें ओपन यूनिवर्सिटी की जो बुक है वहाँ पे कारमांत हमें ये मिलता है, ये खनिज खनिज व खानों से भी संबंधित था, खनिज जो खान होती थी उनसे भी संबंध थे। कारिका नहीं होगा, ये कारिक होगा। कारिक की अगर हम बात करें तो राजमिस्त्री हो जाएगा। अक्षपटलाधिकृत की बात करें तो ये लेखा परीक्षक हो जाएगा। और अगर प्रांतपाल की अगर हम बात करें तो ये प्रांतपाल हो जाएगा आपका सीमाओं का रक्षक। ठीक है, सीमाओं का रक्षक प्रांतपाल हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है। ठीक है, अगला प्रश्न है शांति व्यवस्था के लिए राज्य को चार भागों में किस टिहरी नरेश ने विभक्त किया था? ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका शांति व्यवस्था के लिए राज्य को चार भागों में किसने स्थापित किया था, तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा प्रताप शाह। ठीक है, प्रताप शाह ने चार था चार विभागों में किया था, वो थे टकनौर, टकनौर, रवाई, चिल्ला, चिल्ला व देवप्रयाग। ठीक है, चार थानों में इन्होंने स्थान स्थापित किया था शांति व्यवस्था के उद्देश्य से। इसके अलावा प्रताप शाह ने हम देखते हैं खेड़ा, पाला, पाला और बिसा प्रथाओं का बिसा कुप्रथाओं का अंत किया था। प्रताप शाह ने पुलिस विभाग की भी स्थापना की और पुलिस विभाग की स्थापना करने वाला ये पहला शासक था। सुदर्शन शाह टिहरी रियासत के फर्स्ट राजा थे, प्रथम राजा थे टिहरी रियासत के। इन्हें कलाविदों का कलाविदों का शिरोमणि कहा जाता है, कलाविदों का शिरोमणि कहा जाता है। और ये कहाँ कहा गया है? ये कहा गया आपका बाड़ाहाट प्रशस्ति में, बाड़ाहाट प्रशस्ति में। ठीक है, इसके बाद भवानी शाह की बात करें तो भवानी शाह अठारह सौ साठ में इनके द्वारा भूमि बंदोबस्त करवाया जाता है। बड़े सरल स्वभाव के राजा थे, भूमि बंदोबस्त करवाया जाता है। अठारह सौ बासठ में इनके द्वारा देवप्रयाग में हिंदी और संस्कृत की प्रारंभिक पाठशालाओं की स्थापना की जाती है। नरेंद्र शाह की अगर हम बात करें तो नरेंद्र शाह के समय समय हम देखते हैं उन्नीस सौ बीस में हम कृषि बैंक देखते हैं, उन्नीस सौ इक्कीस में जनगणना करवाते हैं, नरेंद्र नगर की भी स्थापना करवाते हैं। ठीक है, इसके अलावा रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना भी इन्हीं के समय होती है उन्नीस सौ चौंतीस में। उन्नीस सौ तेईस में इनके समय प्रतिनिधि सभा की स्थापना होती है। उन्नीस सौ उन्नीस में पंचायतों की स्थापना होती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास।
औषधीय एवं सुगंधित पौध संस्थान किस जिले में स्थित है? ठीक है, तो औषधीय एवं सुगंधित पौध संस्थान किस जिले में स्थित है? तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, उधम सिंह नगर। ठीक है, देहरादून में अगर हम देखें सेलाकुई में, सेलाकुई में देखेंगे सगंध पादप केंद्र, सघन पादप केंद्र, ठीक है, तो सदंग सघन पादप केंद्र की स्थापना कहाँ हुई? सेलाकुई में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, राज्य में अल्पसंख्यक विकास निधि का गठन कब हुआ? तो, तो राज्य में अल्पसंख्यक विकास निधि का जो गठन हुआ वो दो हज़ार बारह में हुआ था और अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय का गठन भी दो हज़ार बारह में होता है। चलिए अगला प्रश्न है आपके पास, निम्न में सुमेलित है। ठीक है, तो सुमेलित है वरिष्ठ नागरिक भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम। तो इस प्रश्न में थोड़ा सा इसमें वर्तमान में देखें हम तो वर्तमान में पाँच करोड़ ये भी सुमेलित है, ठीक है, ये भी सुमेलित है, और ये भी दो हज़ार ग्यारह वाला जो ये अधिनियम है वरिष्ठ नागरिक भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम, ये भी है, क्योंकि ये जो अधिनियम है ये दो हज़ार सात में ये बना था और दो हज़ार ग्यारह में लागू हो गया था। ठीक है, और ये जो विधायक निधि है पहले ये तीन करोड़ पिचहत्तर तीन करोड़ पिचहत्तर हज़ार कुछ लाख करके कुछ थी, लेकिन अभी वर्तमान में पाँच करोड़ हो गई है, तो ये दोनों सही हो जाएंगे। इको पर्यावरण रक्षा हेतु eco task force, eco task force थी हमारी दो हज़ार आठ नौ की, आठ नौ की, ठीक है। और इंदिरा अम्मा कैंटीन योजना आपकी है दो हज़ार पंद्रह की, ठीक है। तो ये जो वरिष्ठ नागरिक भरण पोषण तथा कल्याण अधिनियम है दो हज़ार सात का है, ये लागू हुआ था दो हज़ार ग्यारह में, ठीक है। और जो ये विधायक क्षेत्र विकास निधि का राशि है ये अभी कुछ टाइम पहले ही बढ़ाई गई थी, ये पाँच करोड़ कर दी गई है अब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, डब्ल्यू जे हेनवुड द्वारा किस वर्ष कपमार्क की खोज की गई? ठीक है, तो कपमार्क की खोज कब की गई डब्ल्यू जे हेनवुड द्वारा? तो डब्ल्यू जी हेनवुड द्वारा अठारह सौ डब्ल्यू जी हेनवुड द्वारा अठारह सौ, थोड़ा सा इसमें ऑप्शन थोड़ा गलत हो गए, तो ये उन्नीस सौ नहीं होना था बल्कि ये होना था अठारह सौ छप्पन। अठारह सौ छप्पन में डब्ल्यू जी हेनवुड के द्वारा देवीधुरा चंपावत में कपमार्क्स की खोज की गई थी, इसलिए इन्हें डब्ल्यू जी हेनवुड को उत्तराखंड में उत्तराखंड में पुरातत्व का पुरातत्व का जनक कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने कपमार्क्स की खोज की। फिर हमारे पास अठारह सौ सतहत्तर भी ऑप्शन में है, तो अठारह सौ सतहत्तर में हम देखते हैं रिवेट कार्नक रिवेट कार्नक के द्वारा कार्नक के द्वारा रिवेट कार्नक के द्वारा द्वाराहाट का जो चंद्रेश्वर मंदिर है वहां पे कपमार्क्स की खोज की गई थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, अगला प्रश्न राज्य की सीमा से संबंधित है। राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई, इसमें से आपके पास जो प्रश्न आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, छह सौ पच्चीस किलोमीटर। ठीक है, तीन सौ पचास किलोमीटर हम देखेंगे, तीन सौ पचास किलोमीटर जो ये सीमा है ये है आपकी चीन के साथ। ठीक है, दो सौ पचहत्तर हम देखेंगे, दो सौ पचहत्तर किलोमीटर जो सीमा है, दो सौ पचहत्तर किलोमीटर सीमा है नेपाल के साथ। टोटल हमारे पास जो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है वो है छह सौ पच्चीस का। अगर हम सर्वाधिक की बात करें, सर्वाधिक की बात करें तो आपका पिथौरागढ़ हो जाएगा। और अगर हम देखें कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितने ज़िले बनाते हैं तो पांच ज़िले हमारे अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं। ठीक है, एक बनाता है उत्तरकाशी, फिर चमोली है, फिर पिथौरागढ़ है, फिर चंपावत है, फिर उधम सिंह नगर है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके पास है, टिहरी रियासत में प्रथम जनगणना किसने करवाई थी? तो टिहरी रियासत में जो प्रथम जनगणना कराई थी, इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा, इससे पहले भी हमने कई बार चर्चा की है, नरेंद्र शाह के द्वारा टिहरी में प्रथम जनगणना करवाई गई थी। ठीक है, तो ये प्रश्न कई बार आ चुका है पहले। ठीक है ठीक है, अगला प्रश्न है, हादी ए आजम पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ था? तो हादी ए आजम, ठीक है, यहाँ पे भी थोड़ा सा ऑप्शन में गलत हो गया, ये नैनी पाटन नहीं, नैनी ताल होगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो पहला ही हो जाएगा, नैनीताल से हादी आजम पत्रिका का प्रकाशन होता था। नैनीताल में भी कहाँ से? हल्द्वानी में, उन्नीस सौ छत्तीस। अगर हम इसके संपादक की बात करें तो मोहम्मद इकबाल मोहम्मद इकबाल सिद्दीकी सिद्दीकी इसके संपादक थे। और यह उत्तराखंड में या राज्य की पहली उर्दू पहली उर्दू धार्मिक पत्रिका थी पत्रिका थी। मसूरी से हम देखते हैं the hills, जो पहली पत्रिका थी the hills अठारह सौ इकतालीस में, इसका प्रकाशन मसूरी से होता है जॉन मेमिकन के द्वारा। और मसूरी को हम उत्तराखंड में पत्रकारिता की जननी भी कह सकते हैं। ठीक है, चलो अगला प्रश्न आपके पास है। ठीक है, पंवार काल में मुद्रा व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है, ये आपके पास प्रश्न है। तो आपका जो सही प्रश्न सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option D, option D Lasandev. Panwar वंश में इसे मुद्रा व्यवस्था का जनक कहा जाता है। इसने अपनी मुद्रा चलाई थी जिसमें नागरी भाषा में लसणदेव लिखा हुआ लिखा हुआ था, डेढ़ सेंटीमीटर की ये मुद्रा थी। और इसके अलावा जो कल्याणपाल शाह हमारे पास है, ये अजयपाल के पुत्र थे और ऐसा माना जाता है कि कल्याणपाल शाह ने शाह प्रथम पहली बार शाह की उपाधि लगाई थी। लेकिन आयोग और परीक्षावाणी और जो पिछले पेपर हुए हैं उनमें हर जगह आंसर माना है बलभद्र शाह को।
बलभद्र शाह को। ठीक है, बलभद्र शाह को माना जाता है कि पहला शासक था जिसने शाह की उपाधि धारण की। अनंतपाल द्वितीय की बात करें तो इनका हमें मंदाकिनी घाटी में धारशिला गांव से एक शिलालेख मिलता है। और कनकपाल की अगर हम बात करें तो कनकपाल पंवार वंश का संस्थापक था। ठीक है, तो ये थे आपके उत्तराखंड से संबंधित कुछ प्रश्न। ठीक है, चलिए आप रिविजन करते रहिए, बाकी आप मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।